हेलो एवरीवन, आप सभी का Doon Indian Defence Academy में बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज हम एक ऐसे विषय पर चर्चा करने वाले हैं, एक ऐसे टॉपिक पे जिस पर बच्चों का खास ध्यान रहता है और कुछ प्रॉब्लम्स भी आती हैं कि आखिरकार Geography में एक क्वेश्चन आता है टाइम निकालने को लेकर के। अगर आप लोगों ने इमेजिनरी लाइंस के बारे में पढ़ा हो, I am talking about longitude and latitudes, तो अगर आप लॉन्गिट्यूड्स की बात करते हैं तो लॉन्गिट्यूड से जो टाइम निकालने का क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, चाहे वो यूपीएससी हो चाहे एसएससी, तो आज आपके लिए मैं वो बहुत आसान करने वाला हूं। आप देखिए, मैंने स्क्रीन पे कुछ चीजें लिखी हैं। आज का Geography का आपका टॉपिक है how to find the time. ठीक है, टाइम निकालने को लेकर के मैं यहां बता रहा हूं। ओके, नाउ आपको कुछ चीजें ध्यान में रखनी है। आ, ये यूजुअली बहुत बेसिक चीजें हैं, जैसे द टोटल लॉन्गिट्यूड्स, जो टोटल लॉन्गिट्यूड्स है बेटा वो 360 है, ठीक है, और अर्थ का जो रोटेशन है वो भी 360 है। तो अब टाइम टेकन का मतलब है पृथ्वी अपने अक्ष पर, अपने एक्सिस पर टोटल रोटेट होने में जो टाइम लेती है वो 24 आवर्स। आप समझें, टोटल लॉन्गिट्यूड्स 360, पृथ्वी का जो रोटेशन है अपने एक्सिस पर 360, और ये पूरा समय अपने अक्ष पर घूमने का जो समय लग रहा है बेटा वो 24 घंटे, यानी कि टोटल 360 लॉन्गिट्यूड को क्रॉस करने में लगेंगे 24 आवर्स। तो 360 degree is equal to 24 hours. तो यहीं से हमारे पास यूनिटरी मेथड से एक फॉर्मूला आ गया, 15 degree is equal to 1 hour and 1 degree is equal to 4 minute. अब इसका मतलब मैं आपको समझाने वाला हूं, what do you mean by this 1 degree 4 minute. मैंने उसके लिए यहां पर एक डायग्राम बनाया है। Means if this is 60 degree east, 61 degree east, 62 degree east, 63 degree east, ठीक है, तो इसका मतलब 1 डिग्री 4 मिनट का मतलब क्या है कि अगर इन दोनों के बीच में डिग्री का अंतर एक है तो टाइम का अंतर 4 मिनट। अगर इन दोनों के बीच में, यानी कि इसको मैं ए ले लेता हूं, इसको बी, सी एंड डी, तो ए और सी के बीच में डिग्री का अंतर 2, तो टाइम का अंतर 8 मिनट। लाइकवाइज ए और डी के बीच में डिग्री का अंतर कितना हो जाएगा आपका, 1 2 3, तो टाइम का अंतर 12 मिनट। यानी कि आई इन केस मैं क्वेश्चन लेता हूं, सपोज 61 60 डिग्री ईस्ट में, 60 डिग्री ईस्ट में, 60 डिग्री ईस्ट में अगर 10 बज रहे हैं सुबह के 10 ए एम, तो अगर आपसे पूछा जाए कि 63 डिग्री ईस्ट में टाइम क्या होगा, तो बेटा इसके लिए बहुत इजी है, मैंने आपको बता दिया है कि 60 और 63 में डिग्री का अंतर कितना है बेटा, 3, तो 60 और 63 के बीच में टाइम का अंतर हो जाएगा 12 मिनट, यानी कि दस बजकर बारह मिनट इसका आंसर हो जाएगा। तो ये बहुत ही बेसिक, मैं आपको बिल्कुल स्क्रैच जीरो से शुरू कर रहा हूं। मैं इसी क्वेश्चंस को धीरे-धीरे मॉडिफाई करता हुआ आपको उस लेवल तक ले जाऊंगा जहां यूपीएससी में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, जो बच्चा पहली बार भी पढ़ रहा होगा उसको भी ये चीजें समझ में आएंगी। और मैं आपको सिर्फ तीन स्टेप्स बताऊंगा, वो तीन स्टेप्स अगर आप याद भी कर लोगे तो भी आपको इस प्रकार के क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। वो तीन स्टेप क्या-क्या हैं? सबसे पहला, पहला स्टेप है बेटा, फर्स्ट स्टेप बेटा देखो, तीन स्टेप्स जो मैंने आपको बताए हैं वो आपको याद करने हैं। इनकेस अगर आपको लगता है कि कंसेप्ट को समझने में थोड़ा टाइम लग रहा है तो भी अगर आप ये तीन स्टेप्स आपके दिमाग में हैं तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। द फर्स्ट स्टेप इज आपको डिग्री का डिफरेंस निकालना है। जो भी दो लॉन्गिट्यूड्स दिए गए हैं उनके बीच में डिग्री का डिफरेंस, जो यहां पर आंसर आएगा आप उसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे, because one degree is equal to four minute, so the degree का डिफरेंस इसको चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर जो टाइम यहां पर आएगा, वो जो टाइम यहां पर आएगा वो मिनट में आएगा। आप हो सके तो उसको आवर्स में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे इनकेस अगर वो टाइम आवर्स में आ सकता है तो। और फिर जो टाइम आएगा आप उसको प्लस या माइनस कर देंगे डिपेंडिंग आप जहां खड़े हैं वहां के रिस्पेक्ट में, with respect to that longitude आप कहां का समय निकाल रहे हैं। मानो हम 60 डिग्री ईस्ट पे खड़े हैं और अगर हमें 50 डिग्री ईस्ट का टाइम निकालना है तो ऐसे में माइनस करेंगे, और मानो 60 से आगे मानो 70 डिग्री ईस्ट का टाइम निकालना है तो प्लस करेंगे। जहां पर आप खड़े हैं ध्यान रखेंगे। तो इसीलिए आप देख सकते हैं इस वाले क्वेश्चन में हमने पहला स्टेप क्या अपनाया, डिग्री का अंतर तीन, दूसरा स्टेप इंटू चार करके बारह मिनट, और तीसरे स्टेप में क्या किया हमने कि ये 63 डिग्री ईस्ट जो है 60 के राइट में है तो यानी कि हमने प्लस कर दिया, यानी कि दस बजकर बारह मिनट। तो ये बहुत ही सिंपल सा मैंने क्वेश्चन आपके सामने इसलिए लिया है कि आपको सिखाने के लिए। अब जो क्वेश्चंस मैं आपको बताने वाला हूं वो सब बेटा इससे अपग्रेडेड होंगे। उम्मीद करता हूं आपको ये पूरा टाइम निकालने का जो छोटा सा कंसेप्ट मैंने शुरू किया है वो समझ में आया होगा। अब मैं आपका इसका सेकंड पार्ट बनाने वाला हूं जिसमें आपको मैं इसके मॉडिफाइड क्वेश्चंस भी बताऊंगा। तो आपको वीडियो पूरी कंप्लीट देखनी होगी और आपको मेरी अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे दिए गए नंबर्स, दिए गए लिंक्स पर सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं, इंक्वायरीज अगर लेनी है आप वो भी ले सकते हैं। ओके, जय हिंद बेटा।